दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's the news. Maharashtra में शिवसेना के सांसद sanjay raut को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता ही है, sanjay raut आए दिन कुछ न कुछ स्टेटमेंट देते रहते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बवाल मचता है। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में पिछले काफ़ी टाइम से लगातार सेंट्रल एजेंसी के द्वारा महाराष्ट्र के शिवसेना और एनसीपी के मंत्री और नेताओं के खिलाफ में कार्रवाई की जा रही है, जिसको देखते हुए sanjay raut काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हैं और उन्होंने गृह मंत्री dilip walse patil के ऊपर ही निशाना साधना शुरू कर दिया, जहां पर उनके द्वारा बोला गया कि गृह विभाग को और अधिक कुशल और सख्त होने की जरूरत है। केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई गृह विभाग पर हमला है, जो कानून व्यवस्था संभालते हैं और उनके पास पुलिस तंत्र है, उन्हें गंभीरता से ध्यान देना चाहिए। अगर कोई अगर कोई धीरे-धीरे कदम उठा रहा है तो वह खुद ही फांसी का फंदा बना रहा है। मतलब कि उनके द्वारा ये बोला गया कि क-, जो, अ, गृह विभाग है, यानी कि dilip walse patil हैं, उनको कठोर से कठोर कदम उठाना चाहिए। उनके द्वारा कहा गया कि गृह विभाग को कठोर कदम उठाने होंगे, नहीं तो वह प्रतिदिन अपने लिए एक नया गड्ढा खो देंगे। ये स्टेटमेंट सीधे सीधे sanjay raut के द्वारा दिया गया था, जिसके बाद ये लगने लगा था कि शायद uddahv thackeray dilip walse patil से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हैं। लेकिन sanjay raut के द्वारा किए गए इस टिप्पणी के कुछ घंटे बाद ही dilip walse patil ने महाराष्ट्र के सीएम uddahv thackeray से उनके आवास वर्षा में जाकर मुलाकात की और यह मुलाकात जो है लगभग एक घंटे की हुई। हालांकि बैठक के बाद तुरंत बाद ठाकरे ने एक बयान जारी करके ये इन खबरों को पूरी तरह से खारिज कर दिया, जहां पर उनके द्वारा बोला गया कि वह गृह मंत्री से पूरी तरह से खुश हैं। वो गृह मंत्री से नाखुश की जो आरोप लगाए जा रहे थे कि महाराष्ट्र के सीएम uddahv thackeray dilip walse patil से नाराज हैं, तो इस पर जो है उनकी तरफ से सीधा सीधा क्लियर कर दिया गया कि वो dilip walse patil से नाराज नहीं हैं। ये ऐसी खबरें जो हैं झूठी और विकृत करने वाली हैं। मुझे अपने सहयोगियों पर पूरा भरोसा है और वो अच्छा काम कर रहे हैं। सीधे सीधे बा-, ये बात बोली गई है, वो भी महाराष्ट्र के सीएम uddahv thackeray के द्वारा। यही नहीं, आपको बता दूं कि dilip walse patil के द्वारा भी इस पर एक स्टेटमेंट दिया गया, जहां पर उनके द्वारा बोला गया कि, ये, बोला गया कि ठाकरे और उनकी मुलाकात जो है वो बहुत पहले ही निर्धारित थी। वालसे पाटिल ने कहा कि भाजपा पर नरम होने का कोई सवाल ही नहीं है। मुझे समझ में नहीं आता कि नरम या कठोर स्टैंड क्या है। अंत-, अंततः कागजात और तथ्यों के आधार पर ही निर्णय, निर्णय लिए जाते हैं। हमारे द्वारा की गई कोई भी कार्रवाई अदालत में खड़ी होनी चाहिए। अगर कुछ गलत होता है तो कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने सीएम से मुलाकात के बाद मीडियाकर्मी से बात करते हुए ये स्टेटमेंट दिए गए दिए हैं। उन्होंने कहा कि सीएम पहले ही अपने कार्यालय के माध्यम से कार्य-, कार्यालय के माध्यम से इस मुद्दे को स्पष्ट कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि किसी के नाराज होने का सवाल ही नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। हम आपसी विश्वास के आधार पर निर्णय लेते हैं। और सीधे-सीधे वालसे पाटिल के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया कि हम जो है uddahv thackeray जो है वो हमसे कोई नाराज नहीं है और हमारी तर-, उनकी तरफ से पहले इस पर स्टेटमेंट दे दिया गया है। साथ में उनके द्वारा ये भी बोला गया कि किसी भी मामले में किसी भी कमी को दूर, दूर रखा जाएगा। और रही बात sanjay raut की भावनाओं की, तो उनकी भावनाएं जो है वो पूरी तरह से सही है।
अगर हमारी ओर से कोई कमी है तो हम उसे दूर करने का प्रयास भी करेंगे। मतलब कि इन्होंने जो है शिवसेना के सांसद sanjay raut को भी एक नॉर्मल तरीके से एक जवाब दे दिया है। और आपको बता दूं कि इनके द्वारा जैसे कि ये कंफर्म कर दिया गया है कि uddahv thackeray और dilip walse patil जो कि गृह मंत्री हैं इस टाइम महाराष्ट्र में, उनके बीच में कोई भी विवाद नहीं है, जो कि पिछले काफ़ी टाइम से लगातार अटकलें लगाई जा रही थी। और sanjay raut के द्वारा दिए गए बयान के बाद ये और भी ज़्यादा जोर पकड़ ली थी, लेकिन अब जो है इनके द्वारा पूरी तरह क्लियर कर दिया गया है कि ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।